Hello Friends, कैसे हैं आप सब? आ, आज का लेक्चर शुरू करने से पहले एक बार फटाफट रिवाइज कर लेते हैं अभी तक हमने क्या-क्या पढ़ा है इस चैप्टर के अंदर। सबसे पहले हमने देखा था कि प्रोमिसरी नोट क्या होता है। प्रोमिसरी नोट एक रिटन अनकंडीशनल प्रॉमिस है जिसमें दो पार्टीज होती हैं, मेकर एंड पेई। जो डेटर है वो ही प्रॉमिस करता है लिख के कि मैं इतने समय बाद इतने पैसे दे दूंगा। जिसको पैसे देने हैं उस व्यक्ति को हम बोलते हैं पे। तो दो ही पार्टीज हैं, मेकर एंड पे, ठीक है। प्रोमिसरी नोट के अंदर कोई एक्सेप्टेंस नहीं होता है, प्रॉमिस को एक्सेप्ट नहीं करना है भाई। प्रॉमिस तो अपने आप में वो आ, एक प्रॉमिस है कि भाई हम आपको पैसे देंगे। एक्सेप्टेंस किस में होता है? ऑर्डर में होता है। यदि कोई ऑर्डर कर रहा है तो we have to accept that order, है ना, but there is no acceptance in the promise. Getting my point? तो ये छोटी छोटी चीजें हैं जो कि वन मार्क क्वेश्चन में पॉसिबल है, ट्रू और फॉल्स वगैरह आ सकता है। फिर उसके बाद आ जाते हैं हम bills of exchange में। तो bills of exchange क्या है? रिटर्न अनकंडीशनल ऑर्डर है। कितने पार्टीज होते हैं यहाँ पे? तीन। कौन कौन से? ड्रॉ जो बिल बनाता है, ड्रॉई जो एक्सेप्ट करता है, पेई जिसको पेमेंट मिलता है, ठीक है। और मैंने आपको यह भी बताया था कि पेई यहाँ पे क्रेडिटर के अलावा भी कोई हो सकता है, है ना। जो व्यक्ति बिल बना रहा है, ड्रॉ बना रहा है, उसके अलावा भी कोई पेई हो सकता है। ये मैंने आपको बताया था, शायद आप लोगों को याद हो, नहीं भी है तो कोई दिक्कत नहीं है। तो ड्रॉ कौन होता है? जो व्यक्ति क्रेडिटर है, है ना, जिसको पैसे लेने हैं, वो क्या करता है, एक अनकंडीशनल ऑर्डर बनाता है, लिखता है, और उस ऑर्डर को फिर एक्सेप्ट करता है। कौन एक्सेप्ट करता है? डेटर एक्सेप्ट करता है। तो जो बना रहा है उसे ड्रॉ कहते हैं, जो एक्सेप्ट कर रहा है उसे ड्रॉई कहते हैं। तो एग्जाम में पूछा जा सकता है कि भाई ड्रॉ ड्रॉ कौन है, ड्रॉई कौन है, ठीक है, बिल कौन बनाता है, बिल कौन एक्सेप्ट करता है, ठीक है। और अंत में जिसको पैसे मिलेंगे उसको हम कहते हैं पे। तो कितनी पार्टीज हुई? तीन। क्लियर है। उसके बाद हमने देखा था आ, कुछ टर्म्स हमने देखे थे, उसमें से सबसे पहला था टर्म ऑफ बिल, जितने समय के लिए बिल बनाया जा रहा है। बिल आफ्टर डेट किसे कहते हैं, बिल आफ्टर साइट किसे कहते हैं, बिल एट साइट किसे कहते हैं। आफ्टर डेट वो होता है जिसमें हम कैलकुलेशन स्टार्ट करते हैं from the date of drawing. After sight हम कहते हैं जिसमें कि हम कैलकुलेशन स्टार्ट करते हैं from the date of acceptance. और एट साइट हम कहते हैं।
जिसमें कोई भी टाइम का कैलकुलेशन नहीं होता है। एट साइट को हम कहते हैं ऑन डिमांड, जब भी मांगेंगे तब पैसे देने पड़ेंगे। क्लियर है ये? ठीक है। उसके बाद हमने देखा था how to calculate the date of maturity. तो उसके लिए ज़रूरी है कि आपको ये सामान्य ज्ञान होना चाहिए कि कौन से महीने में कितने दिन होते हैं, बेसिक कैलकुलेशंस आपके ठीक ठाक होने चाहिए। उसके बाद ये भी आपको मालूम होना चाहिए कि 15 अगस्त, 26 जनवरी, 2 अक्टूबर ये पब्लिक हॉलीडे हैं, और जब हमारी जो डेट ऑफ मैच्योरिटी है वो पब्लिक हॉलीडे होगी तो उसका पेमेंट कब होगा, एक दिन पहले, और यदि सडन हॉलीडे होता है तो एक दिन बाद। ये सारी चीज़ें बहुत अच्छे से आपके दिमाग में फिट होनी चाहिए। ठीक है, तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब हम ये देखेंगे कि जो हमारा बिल है उसको लेकर हमारे पास क्या-क्या ऑप्शंस हैं। फॉर एग्जांपल, मैं आपके पास आया था, आपको याद होगा, ठीक है, दो हज़ार रुपए के मैंने आपसे क्या खरीदे, गुड्स खरीदे, और आपने बिल क्या किया, ड्रॉ किया। बिल ड्रॉ किया मतलब आपने ऑर्डर एक बनाया, रिटर्न ऑर्डर बनाया आपने कि एक महीने बाद या दो महीने बाद, मान लो चलो दो महीने बाद आ, मुझे दो हज़ार रुपये दे देना, ठीक है, दो हज़ार रुपये दे देना, ऐसा लिख दिया आपने, और मैंने आपके ऑर्डर को क्या कर दिया, एक्सेप्ट कर दिया। क्लियर है। अब बिल आपके पास रखा हुआ है, बिल आप ही के पास आएगा ना, ऑब्वियस सी बात है, है ना। वो एक आपके पास सबूत है कि हाँ आपको इतने पैसे मेरे से इतने दिन बाद लेने हैं। वो आपके लिए क्या है, एक एसेट है। क्या है, एसेट है। बिल आपके लिए एसेट है, ठीक है, क्योंकि उसी से तो आपको पैसे मिलेंगे। गेटिंग my point. जिस प्रकार से फर्नीचर एक एसेट है, आपके पास जो गुड्स रखे हुए हैं वो एसेट है, वैसे ही बिल जो है वो भी क्या है, आपके लिए एक एसेट है। अब बिल को लेकर आपके पास क्या-क्या ऑप्शंस हैं, तो अलग-अलग प्रकार के ऑप्शंस हैं आपके पास। एक-एक के बारे में बहुत अच्छे से आराम से डिटेल में मैं बात करने वाला हूं, बस आप ध्यान से सुनिएगा। देखिए, दो महीने का बिल है, दो महीने तक आपके पास ऑप्शन है कि बिल आप अपने पास रखे रहें। क्या करें आप, बिल को, बिल को अपने पास रखे रहें। दो महीने तक अपने पास रखिए, दो महीने बाद जब आपकी डेट ऑफ मैच्योरिटी आएगी, आप मेरे पास आएंगे, दरवाजा खटखटाएंगे, मैं पूछूंगा कौन है, आप बोलेंगे मैं हूं, बिल लाया हूं, मैं आपसे बिल लेकर और आपको पेमेंट दे दूंगा। बात समझ में आई? इसको हम कहते हैं रिटेन्ड टिल मैच्योरिटी।
मतलब मैच्योरिटी तक बिल को अपने पास रखे रहना, मैच्योरिटी पे ड्रॉई से पैसे ले लेना, सिंपल है। इसको हम क्या कहते हैं? रिटेन्ड टिल मैच्योरिटी। अभी केवल सुनिए, लिखना कुछ भी नहीं है। दूसरा, दूसरा ऑप्शन आपके पास क्या है? चलिए मान लीजिए कि आप बेहद व्यस्त व्यक्ति हैं, बहुत बिजी आदमी हैं, आपके पास समय नहीं रहता है कि आप खुद जाएंगे बिल कलेक्ट करेंगे, आपके पास टाइम नहीं है, दिन भर बिजी रहते हो। तो आप अपने बैंक को कहते हो ये दो हज़ार रुपये का बिल है, आप हमारे बिहाफ पे at the time of maturity आप ही कलेक्ट करके हमारे खाते में डाल देना। बैंक बोलता है ठीक है भाई कर देंगे, ठीक है। बैंक हो सकता है कि इसके लिए आपसे कुछ चार्जेस ले, है ना, हो सकता है, तो जरूरी नहीं है, वो क्वेश्चन के अंदर दिया रहेगा कि चार्जेस हैं या नहीं है। तो अब आप क्या कर रहे हैं, आप बैंक को दे दे रहे हैं कि बैंक आप ये लो और हमारे बिहाफ पे आप हमारा बिल कलेक्ट कर लेना। अब, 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 अब मेरे से पैसे कौन लेगा? अब मेरे से पैसे आप नहीं लेंगे, बल्कि मेरे से पैसे लेगा बैंक। तो पहले वाले केस में रिटेन टिल मैच्योरिटी के केस में पेई, पेई मतलब जिसको पेमेंट मिलेगा वो कौन था? आप थे, मतलब ड्रॉर। अब जो दूसरा केस है, मैंने कहा कि आपने बैंक को दे दिया और बैंक को कहा कि भाई मेरे बिहाफ पे कलेक्ट कर लो, तो अब पेई कौन है? अब पेई है बैंक, क्योंकि आपने कलेक्शन का जिम्मा, जिम्मेदारी किसको दे दी? बैंक को दे दी कि भाई बैंक आप कलेक्ट करके दो हमको। अब बैंक कलेक्ट करेगा तो पेई कौन रहेगा? बैंक। क्लियर है? इसको हम कहते हैं bill sent to bank for collection, sent to bank for collection, bank को भेज देते हैं कलेक्शन के लिए। ठीक है, पहला क्या था? रिटेन टिल मैच्योरिटी, मैच्योरिटी तक अपने पास रखे रहना। दूसरा, बैंक को दे देना कि बैंक आप हमारे बिहाफ पे कलेक्ट कर लो। तीसरा, सबको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, अभी मैं केवल मोटा-मोटी आपको आइडिया दे देता हूं कि आपके पास कौन-कौन से ऑप्शंस हैं। आपके पास बेसिकली चार ऑप्शंस हैं। पहला हो गया रिटेन, दूसरा हो गया सेंड टू बैंक, तीसरा, तीसरा आपको दो महीने बाद पैसे मिलने वाले हैं। कितने मिलने वाले हैं? दो हजार रुपए। कब? दो महीने बाद। मगर आपको पैसों की अभी जरूरत है, अब आप सोच में पड़ जाते हैं कि यार पैसे मुझे अभी चाहिए, मैं क्या करूं। तो आप चले जाते हैं बैंक, बैंक को कहते हैं कि बैंक भाई, बैंक भाई मेरे पास ये दो हज़ार रुपये का बिल है, मेरे को अभी कुछ पैसों की ज़रूरत है, तो क्या आप मुझे अभी पैसे दे सकते हैं क्या? ये बिल आप कलेक्ट कर लेना दो महीने बाद, मगर मुझे अभी पैसे दे दो, क्या ये पॉसिबल है? बैंक ने कहा हाँ हाँ बिल्कुल पॉसिबल है, बिल्कुल पॉसिबल है, मगर ये ध्यान रखना कि दो महीने बाद आपको जो पैसे मिलने हैं वो मैं आपको अभी दे रहा हूं, तो अभी देने के लिए, जल्दी देने के लिए मैं आपसे दो महीने का इंटरेस्ट ले लूंगा। आप सोचते हो कि हाँ इंटरेस्ट तो देना पड़ेगा भाई, एक प्रकार से आपको समय से पहले पैसे मिल रहे हैं, है ना, बैंक आपको समय से पहले पैसे दे रहा है, तो बैंक का तो काम ही यही है, है ना। तो बैंक आपको क्या करेगा, समय से पहले पैसे दे देगा और उसका आपसे क्या ले लेगा, इंटरेस्ट। तो इसको हम कहते हैं discounting, discounting of bill. Discounting का मतलब है समय से पहले पैसे ले लेना। किससे ले लेना? बैंक से ले लेना। बैंक यहां पे क्या करेगा, आपसे इंटरेस्ट लेगा। आगे देखेंगे हम क्वेश्चन डिटेल में देखेंगे, थोड़ा भी कंफ्यूजन है तो चिंता मत कीजिए, अभी मैं आपको केवल बेसिक इंफॉर्मेशन दे रहा हूं कि वो पैसे कैसे देगा, इंटरेस्ट कैसे लेगा, ये सारी चीजों को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो एक बार फिर से देख लेते हैं तीन cases. Retain till maturity, maturity तक अपने पास बिल को रखे रहना, मैच्योरिटी पे जाके ड्रॉई से पैसे ले लेना, ठीक है। दूसरा, बैंक को दे देना कि बैंक आप हमारे बिहाफ पे यार ये बिल जो है वो कलेक्ट कर लो। बैंक कहता है ठीक है, इसको हम कहते हैं send to bank for collection. तीसरा होता है डिस्काउंटिंग, आपको समय से पहले पैसे चाहिए, आप बैंक के पास जाएंगे, बिल देंगे और उससे समय से पहले पैसे ले लेंगे, मगर बैंक आपको पैसे देने के दौरान आपसे इंटरेस्ट भी ले लेता है, और इस इंटरेस्ट को हम कहते हैं डिस्काउंटिंग चार्जेस। क्या कहते हैं? डिस्काउंटिंग चार्जेस, ठीक है। वहां पे इंटरेस्ट शब्द का इस्तेमाल नहीं करते, बल्कि डिस्काउंटिंग चार्जेस शब्द का इस्तेमाल किया जाता है, वो भी हम डिटेल में देखेंगे। चौथा, चौथा है कि आपके पास दो हजार रुपए का बिल रखा हुआ है, ठीक है। एक दिन आपका एक सप्लायर आपसे आता है और आपको कहता है कि भाई मुझे पैसे दीजिए, आपकी पेमेंट पुरानी हो गई है।
ध्यान से सुनिएगा क्या कह रहा हूं, आप भी ऑब्वियस सी बात है कहीं से गुड्स खरीदते हैं और फिर बेचते हैं, तो जिससे आप गुड्स खरीदते हैं, है ना, जो आपका क्रेडिटर है वो एक दिन आपके पास आता है और कहता है भाई पैसे दो। तो पैसे आपके उस वक्त थे नहीं आपके पास, हाँ आपके पास बिल जरूर रखा हुआ था, मेरा वाला बिल, आपने वो बिल उठा के उसको दे दिया, बोला ये लो, ये लो बिल, और आपने कहा कि ये पेमेंट आप ले लेना मेरे से, आपको पैसे मिल जाएंगे। उसमें आप ऐसा लिख देते हैं कि भाई इस व्यक्ति को पैसे दे देना, ठीक है, इसको हम कहते हैं एंडोर्समेंट। क्या कहते हैं? एंडोर्समेंट, मतलब बिल किसी दूसरे व्यक्ति को ट्रांसफर कर देना, ठीक है, पैसे लेने का अधिकार किसी और व्यक्ति को दे दिया आपने, आपने अपनी लायबिलिटी कर, क्लियर करने के लिए वो बिल किसी और व्यक्ति को दे दिया, इसको हम कहते हैं एंडोर्समेंट। चारों अलग अलग हैं, ध्यान रखिएगा। पहले में बिल आप अपने पास रखते हैं, मैच्योरिटी तक मेरे से आप at the time of maturity पैसे ले लेते हैं। दूसरा, आपके पास समय नहीं है, आप बैंक को देते हैं कि बैंक आप हमारे बिहाफ पे कलेक्ट कर लेना, इसको हम कहते हैं send to bank for collection. तीसरा, आपको पैसों की अभी जरूरत है, मैच्योरिटी डेट बाद में है, आपको पैसे अभी चाहिए, आप बैंक के पास दौड़ दौड़ते जाते हैं, बैंक को देते हैं और बैंक से पैसे ले लेते हैं। उसमें आपको पैसे मिल तो जाते हैं मगर आपको वहाँ पे इंटरेस्ट लगता है और इस इंटरेस्ट को हम कहते हैं डिस्काउंटिंग चार्जेस। चौथा है, आप अपनी लायबिलिटी क्लियर करने के लिए मेरे इस बिल का इस्तेमाल करते हैं और किसी और व्यक्ति को दे देते हैं, इसको हम कहते हैं एंडोर्समेंट। उसमें आप लिख देते हैं कि भाई ये बिल जो है ये इस फलाने व्यक्ति को इसकी पेमेंट आप कर देना, ठीक है। और ऐसा भी हो सकता है कि जिसको आपने बिल दिया है वो भी फर्दर किसी और व्यक्ति को दे दे, ऐसे ही लिख के, ठीक है। डिटेल में हम यहाँ पे नहीं जा रहे हैं मगर मैं बेसिक इंफॉर्मेशन आपको दे रहा हूँ। तो चार केसेस हुए, ये चारों केसेस जो हैं बेटा वो ये हैं। एक सेकेंड, ये देख सकते हो आप, ये लिख लो, ये सारे के सारे चारों केसेस आप लिख लो। Retain till maturity, send to bank for collection, discounting with bank, endorse to another party. आप ये चारों लिखिए और फिर हम एक क्वेश्चन भी देखेंगे रिटेन टिल मैच्योरिटी का, ठीक है, सिंपल सा क्वेश्चन। तो ज़्यादा है तो लेक्चर भले पॉज करके आप नोट्स बना सकते हैं, मैं आगे बढ़ता हूँ। हम्म?
चलो अब एक काम करते हैं, रिटेन टिल मैच्योरिटी के केस में मैं आपको जर्नल एंट्रीज बता देता हूं कि क्या होंगी। ठीक है, मान लीजिए कि आपने, एक सेकेंड, आप यहाँ पे कौन है, आप हैं यहाँ पे ड्रॉ। आप कौन है, ड्रॉ। ध्यान से सुनिएगा बहुत अच्छे से। आप हैं ड्रॉ और आपने क्या किया कि मुझे गुड्स बेचे आपने, तारीख जो भी चाहे आप यहाँ पे लिख दो, है ना, आप लिख दीजिए यहाँ पे, मान लो हम लिख देते हैं ट्वेंटी फोर्थ दिसंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी लिख देते हैं। अब यहाँ पे क्या हुआ कि आपने मुझे पहले तो गुड्स बेचे, ठीक है, तो मैं यहाँ पे आपके लिए कौन हुआ, मैं आपके लिए हुआ ड्रॉई। आप चाहें तो नाम लिख सकते हैं, आप चलो हम नाम लिख देते हैं, ठीक है, <clears throat> या तो आप नाम लिख लें, तो आपने सबसे पहले गुड्स बेचे, मुकेश अकाउंट डेबिट। आप चाहें तो यहाँ पे अगर नाम नहीं मालूम है तो ड्रॉई भी लिख सकते हैं, तो Mukesh account debit to sales account, ठीक है, कितना, दो हज़ार के आपने मुझे गुड्स बेचे थे, याद है ना, बड़ी मुश्किल से आपने मुझे उधार दिया था। अब सेम डे आपने मेरे से एक बिल एक्सेप्ट करा के ले लिया, आपको क्या मिल गया, बिल मिल गया। अभी ध्यान दीजिएगा बहुत अच्छे से, ये मुकेश अकाउंट डेबिट क्यों किया बताएंगे, क्योंकि आपको मेरे से पैसे लेने हैं। जब हमको पैसे लेने होते हैं किसी से भी, राम से, श्याम से, कालीराम, डूबेलाल, व्हाटएवर, हम उनका अकाउंट क्या करते हैं, डेबिट करते हैं। जिससे पैसे लेने हैं उसका अकाउंट डेबिट कर दो, ठीक है। अब ये डेबिट कर दिया, इसका मतलब यह है कि आपको मुझसे दो हज़ार रुपये लेने हैं। अब मैंने अगर आपको पैसे दे दिए तो आप क्या लिख देते हैं, cash account debited to Mukesh. Account मेरा बंद कर देते हैं क्योंकि आपको क्या मिल जाता है, कैश। मगर मैंने आपको कैश तो नहीं दिया, मगर मैंने आपको बिल जरूर दे दिया उसी दिन। तो अब यहाँ पे क्या करेंगे, उसी दिन, उसी दिन ध्यान दीजिएगा, दो महीने का बिल है, तो उसी दिन मैंने आपको बिल दे दिया और अब आपको बिल मिल रहा है। जिस प्रकार से आपको कोई भी एसेट मिलता है, मान लो आपको फर्नीचर खरीदा तो फर्नीचर अकाउंट डेबिट करते हैं, बिल्डिंग खरीदी तो बिल्डिंग अकाउंट डेबिट करेंगे, कैश आ रहा है तो कैश अकाउंट डेबिट करते हैं, वैसे ही आपके पास बिल आ रहा है तो इस बिल को भी आप क्या करेंगे, डेबिट करेंगे, ठीक है ना। मैंने बताया बिल्स रिसीवेबल क्या है, आपके लिए एक एसेट है, तो इसको हम क्या करते हैं, डेबिट करते हैं। तो बेटा इस bills of exchange को हम बोलते हैं बिल्स रिसीवेबल।
क्या कहते हैं? बिल्स रिसीवेबल। आप रिसीवेबल इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि इसमें से आपको पैसे मिलने हैं, तो इसीलिए हम इसको क्या कहेंगे? Bills receivable account debited to, किसने दे दिया? मैंने बिल दे दिया आपको, टू मुकेश अकाउंट। तो अभी यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे एसेट का फॉर्म चेंज हो गया। अभी तक आप मेरे को एसेट मान रहे थे, अब मेरा अकाउंट क्लोज हो गया है ना, डेबिट हो गया, क्रेडिट हो गया। अब आप एसेट किसको मान रहे हैं? बिल्स रिसीवेबल को एसेट मान रहे हैं। क्लियर है ये बात? तो बिल्स रिसीवेबल आपके लिए एसेट हो गया। अब आते हैं दो महीने बाद। दो महीने बाद मतलब कब हो जाएंगे दो महीने? कैलकुलेशन कर सकते हैं क्या? यहाँ पे चलो मैं वर्किंग नोट आपको करके दिखाता हूँ। चौबीस बारह दो हजार बीस, दो महीने यहाँ पे मैं जोड़ देता हूँ, तो ये क्या हो जाएगा? चौबीस जनवरी, फिर चौबीस फरवरी, तो ये हो जाएगा चौबीस दो और बीस, तीन दिन चलिए और जोड़ देते हैं, तो ये हो जाएगा twenty seven two two thousand twenty. Clear है? तो सत्ताईस फरवरी को, सत्ताईस, सॉरी ये ट्वेंटी वन है, है ना, हाँ सत्ताईस फरवरी टू थाउजेंड ट्वेंटी वन क्या होगा यहाँ पे? आप मेरे को बिल देंगे और मेरे से पैसे लेंगे। अब आपके पास पैसे आ रहे हैं तो आप लिखेंगे कैश अकाउंट डेबिट और बिल आप दे रहे हैं, तो बिल गया, पैसे आ गए। तो बिल रिसीवेबल को मैं आगे बी आर लिखूंगा, है ना, इसका एब्रीवेशन है बी आर. तो यहाँ पे दो हजार रुपये ये लीजिए, ये दो हजार रुपये, सिंपल है। ये क्या किया, गुड्स बेचे, बेचे तो मेरे से पैसे लेने हैं इसलिए मेरा अकाउंट डेबिट किया। यहाँ पे अकाउंट क्लोज हो गया क्योंकि बिल मिल गया। फिर यहाँ पे बिल भी अकाउंट क्लोज हो गया, अब क्या खुल गया, कैश। अल्टीमेटली यही करना था, ठीक है। तो ये हो गया in the books of drawer. Clear है? ध्यान दीजिएगा, अगर ड्रॉ, यहाँ पे मेरा नाम अगर आपको नहीं दिया हुआ है क्वेश्चन के अंदर, तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे सीधा सीधा ड्रॉई लिखेंगे। क्या लिखेंगे, ड्रॉई, बराबर है। यहाँ पे भी ड्रॉई लिखेंगे, यहाँ पे भी ड्रॉई लिखेंगे। ये हो गया in the books of drawer, मतलब किसकी किताबों में, आपकी किताबों में। तो मैं भी तो लिखूंगा, मैं भी तो अपने पास अकाउंटिंग करूंगा, और मैं कौन हूं यहाँ पे, मैं हूं ड्रॉई। तो मैं कैसे लिखूंगा उसको देख लेते हैं। देखो 24 बारह दो हज़ार बीस को मैंने आपसे गुड्स खरीदे, तो मैं क्या बोलूँगा, परचेजेस अकाउंट डेबिटेड टू, बताइए क्या, मैंने आपसे खरीदे। अब आपका नाम, मैं चलो एक काम करता हूं, मैं आपका नाम ड्रॉर बोलता हूं। क्या बोलता हूं, ड्रॉर। मुझे नहीं मालूम है तो मैं ड्रॉर बोलूंगा, अगर नाम दिया है क्वेश्चन के अंदर तो नाम लिखेंगे। तो मैंने आपसे ये दो हज़ार रुपये का सामान खरीदा था, ठीक है, और उसी दिन मैंने आपको क्या दे दिया, बिल दे दिया। अभी ध्यान दीजिएगा, ड्रॉर को क्रेडिट किया है मतलब ड्रॉर को हमें पैसे देने हैं। क्या करना है, ड्रॉर को हमें पैसे देने हैं, तो ये लायबिलिटी है, ठीक है। अब ये लायबिलिटी मुझे आपको पैसे देने हैं, मगर मैं अब क्या कर रहा हूं, आपको बिल दे दे रहा हूं। तो अब लायबिलिटी मेरे लिए क्या हो जाएगा, बिल मेरे लिए लायबिलिटी हो जाएगा। आप अब मेरे लिए लायबिलिटी नहीं है, तो मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा, ये आपका अकाउंट क्लोज कर दिया। आपको जैसे मैं पैसे देता, ध्यान देना, आपको अगर मैं पैसे दे देता तो मैं drawer account debit to cash लिखता कि नहीं लिखता। वैसे ही मैं आपको पैसे तो नहीं दे रहा हूं, मगर मैं आपको बिल जरूर दे रहा हूं, तो मैं लिखूंगा टू बिल्स पेबल। बेटा एक बात ध्यान रखिएगा, एक मिनट पहले लिख लेते हैं यहाँ पे two thousand and two thousand. Drawer account debited to cash अगर देते तो टू कैश लिखते, बैंक देते, बैंक से पैसे देते मतलब चेक देते तो टू बैंक लिखते, बिल दे रहे हैं तो इसीलिए हम लिखेंगे टू बिल्स पेबल। क्लियर है ये बात? बिल्कुल। तो अभी ध्यान देना, यहाँ पे बहुत अच्छे से ध्यान देना कि ये आपका ड्रॉअर अकाउंट क्लियर हो गया। अभी नया अकाउंट आ गया क्या, बिल्स पेबल। ड्रॉई एक ऐसा व्यक्ति है जो बिल को बिल्स पेबल कहता है, जिसने बिल एक्सेप्ट किया है, क्योंकि उसको तो पैसे देने हैं, तो वो बिल को बिल्स पेबल कहेगा। बाकी सारी दुनिया बिल को बिल्स रिसीवेबल के नाम से जानती है। क्या कहा मैंने? जो ड्रॉअर है, या आप देखेंगे आगे बैंक हो गया जिसको एंडोर्स किया है ना, ये सब बिल को बिल्स रिसीवेबल कहते हैं, और जो ड्रॉई है वो बिल को बिल्स पेबल कहता है। ये बात आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखनी है। फिर at the time of maturity क्या होगा, 27 फरवरी 2021 को आप मेरे पास आएंगे, मेरे को बिल देंगे, तो बिल मेरे को मिल रहा है और मैं आपको पैसे दे रहा हूँ। अभी यहाँ पे भी देखेंगे तो सारी लायबिलिटी क्लियर होती जा रही है। पहले आप ड्रॉ मेरे लिए लायबिलिटी थे, ये ड्रॉ अकाउंट क्लोज हो गया डेबिट करके, फिर नई लायबिलिटी हो गई बिल्स पेबल, अब ये बिल्स पेबल भी क्लियर हो गई, अंत में बचा क्या, टू कैश। ठीक है, तो यहाँ पे नरेशन आप सबके लिख सकते हैं, being goods purchased on credit, ठीक है, being bill paid to drawer, ठीक है, यहाँ पे क्या लिखेंगे, being payment of bill in cash, ठीक है। इस तरीके से नरेशन आप यहाँ पे भी लिख सकते हैं, है ना, being goods sold to Mukesh on credit, ठीक है, यहाँ पे being bill received from Mukesh, ठीक है, being payment received from bills receivable, ठीक है। इस तरह से आप सब में नरेशन लिख सकते हैं। समझ में आया? ठीक है, तो जर्नल एंट्रीज कैसे करनी है, हम्म, एक काम करते हैं, चलो <clears throat> आ, इतना एक बार आप अच्छे से समझ लीजिए, एक बार देख लीजिए खुद से सारी की सारी एंट्रीज एक बार लिख के देखिए, फिर हम अगले लेक्चर में एक क्वेश्चन कवर करेंगे। अभी मैं चलिए कोई क्वेश्चन आपको नहीं कराता हूँ अगली क्लास में, मगर उससे पहले मैं कहूँगा कि एक बार सारी की सारी जर्नल एंट्रीज आप लिख के जरूर देखिए, ठीक है। और सारे कौन-कौन से केसेस हैं बिल को लेकर, चार प्रकार के केसेस हैं, उनको भी एक बार अच्छे से रिवाइज कीजिए। फिर मिलते हैं हम अगले लेक्चर में। चलो बाय बाय।